नमस्कार, मेरा नाम दीपांशु कुंवर है और आप इस वक्त JJN News देख रहे हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग जिसमें आप सुगमता से आ जा सकें, जिसमें चलना हमारे लिए आरामदायक हो। लेकिन हमारे आसपास के राजमार्गों को अगर देखें तो उनकी परिभाषा थोड़ी सी परिवर्तित नजर आती है। अब Haldwani से लालकुआं को जोड़ने वाले राजमार्ग को ही ले लीजिए। इसे बनते बनते ही तीन साल हो गए हैं, लेकिन इसका काम अब तक पूरा नहीं हो पाया है। ये किसी को भी नहीं पता कि काम अब तक पूरा क्यों नहीं हुआ है। ये दूरी महज लगभग 20 किलोमीटर की है, लेकिन इस 20 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद आपको लगेगा जैसे आप सैकड़ों किलोमीटर की दूरी तय कर चुके हैं। आपके कपड़े मिट्टी से सन गए होंगे, आपकी गाड़ी धूल से चमचमा रही होगी। आप इस सड़क पर जब चलना शुरू करते हैं तो कहीं आपको सड़क बिल्कुल चकाचक मिलेगी, तो कहीं आपको सड़कों में गड्ढे, माफ़ कीजिएगा, गड्ढों में सड़क मिलेगी। चौड़ीकरण का काम शुरू हुआ तीन साल पहले, लेकिन देखते ही देखते तीन साल निकल गए, लेकिन काम अभी तक चालीस प्रतिशत भी पूरा नहीं हो पाया है। पिछले एक साल में काम पूरी तरह बंद पड़ा हुआ है। वैसे इस काम को 2019 तक पूरा हो जाना था, लेकिन हम भूल रहे हैं कि यह सरकारी टेंडर है, रोड खराब है, ट्रैफिक ज़्यादा है, जगह-जगह डाइवर्जेंस लगे हुए हैं, जिसके कारण लगातार दुर्घटनाएं बढ़ती जा रही है। जैसे ही वाहन थोड़ा रफ्तार पकड़ते हैं वैसे ही गड्ढे शुरू हो जाते हैं, जिससे गाड़ियां अपना संतुलन खो देती हैं और इस रोड में उड़ने वाली धूल का तो राम ही मालिक है। बहुत बुरा हाल है साहब, देखने वाला कोई नहीं। आए दिन एक्सीडेंट होते जा रहे हैं, लोग परेशान हैं। ऑफिस अप डाउन करने वाले लोगों का तो हाल और भी बुरा है। अब देखना होगा कि आखिर कब तक लालकुआं वाली रोड ठीक हो पाती है, कब तक लालकुआं वाली रोड पे एक्सीडेंट रुक पाते हैं और कब तक Haldwani से लालकुआं की सड़क राष्ट्रीय राजमार्ग के सही मायनों में सही आती है। अब तक के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए JJN News. मैं हूं दीपांशु कुंवर।